तो दोस्तों, जैसा कि कल का दिन भारत के लिए एक काफ़ी ज़्यादा हिस्टोरिक डे था, क्योंकि इसी दिन को भारत ने अपने सबसे पहले चंद्रयान थ्री मिशन को सफलतापूर्वक पूरा किया और इसके बाद में भारत पूरी दुनिया के अंदर पहला ऐसा कंट्री बन चुका है जिसने सफलतापूर्वक चांद के साउथ पोल के ऊपर अपने यहाँ पर लैंडिंग की है। और इसी के साथ में यहाँ पर पूरा देश कल काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड था, जो कि होना भी चाहिए था। लेकिन दोस्तों, इसी सब के बीच में हमारे खुद के जो एविएशन प्रोग्राम है और बाकी जो न्यूज़ हैं ये थोड़ी सी दब गई थी, जिसके बारे में मैं आप सभी लोगों को आज के इस वीडियो में बताऊँगा, जो कि हमारे Tejas M K one A fighter jet को लेकर के आई है। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि कैसे भारतीय वायुसेना अपने Tejas M K one A fighter jet से एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी मिसाइल को टेस्ट यहाँ पर कर चुकी है और कैसे अब तेजस Mk1a का ओवरऑल जो प्रोग्राम है ये कंप्लीट हो चुका है। लेकिन दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी लोग वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में जा करके जय हिंद कमेंट कर दीजिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले आप सभी लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर एक आर्टिकल को देख सकते हैं, जहां पर यह बताया गया है कि कैसे हमारी Hal ने अपने Tejas M K one A fighter jet से Drdo की बी वी आर मिसाइल यानी कि अस्त्रा Mk1 मिसाइल को टेस्ट फायर किया है। और इसके बाद में एक जो वीडियो क्लिप है, जो कि एक ओरिजिनल वीडियो क्लिप है, इसे भी आप सभी लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, जहाँ पर ये देखा जा सकता है कि कैसे हमारा Tejas M K one A fighter jet 110 kilometre की B V R Astra M K one missile को फायर कर रहा है। तो डेफिनेटली ये हमारे लिए एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी अचीवमेंट है, क्योंकि सबसे पहले अब हमारा जो Tejas M K one A fighter jet है ये किसी भी कंट्री के लिए एक काफ़ी ज़्यादा टाइट पंच बन चुका है, क्योंकि इसके अंदर सबसे पहले आप सभी लोगों को हमारा इंडिजीनियस उत्तम ए ई एस आर रडार देखने को मिलेगा, जो कि दुनिया के काफ़ी ऐसे कम कंट्रीज है जो कि इस प्रकार की टेक्नोलॉजी को बनाने में सक्षम रहे हैं। इसी के साथ में यहाँ पर बी वी आर कैटेगरी में 110 किलोमीटर की अस्त्रा Mk1 मिसाइल इसके ऊपर इंटीग्रेट हो चुकी है। साथ ही साथ यहाँ पर आर सेवेंटी थ्री, पाइथन फाइव और डर्बी जैसी जो मिसाइलें हैं इनका भी इंटीग्रेशन हम पहले से अपने Tejas M K one A fighter jet के ऊपर कर चुके हैं। और इसके बाद रही बात इसके इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम की, तो देखिए दोस्तों, हम इसके लिए एक ए ई एस आर रडार को डेवलप कर चुके हैं, जहां पर उम्मीद ये है कि नौ सौ टी आर मॉड्यूल वाला जो रडार है वो इसके ऊपर जाएगा, जिसके कारण इसकी जो इफेक्टिवनेस है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी। और जो ए ई एस आर रडार होते हैं तो माना जाता है कि इनको जैम करना ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। और इसी के साथ में हमारी Drdo इसके लिए पहले से एक एडवांस सेल्फ प्रोटेक्शन जैमर को इस्तेमाल कर चुकी है और इसका जो डेवलपमेंट है वो भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पर सबसे ज़्यादा खास बात यह है कि हमारी Drdo का ये जो ए एस पी जे है यानी कि एडवांस सेल्फ प्रोटेक्शन जैमर है, तो ये A E S R T R modules के ऊपर बेस्ड है, जिसके कारण इसकी जो एक्यूरेसी और साथ में इफेक्टिवनेस है ये भी काफ़ी ज़्यादा बेटर हो चुकी है। तो इसी के साथ में यहाँ पर भारतीय वायुसेना के द्वारा ये बात कंफर्म की जा चुकी है कि अब फाइनली हमारे तेजस Mk1a की जो तैनाती है तो वो हमारे फ्रंट लाइन जो बेसिस है इनके ऊपर की जाएगी, यानी कि अब हमारे फ्रंट लाइन फाइटर जेट के ऊपर आप सभी लोगों को तेजस का जो नाम है वो भी यहाँ पर दिखाई देगा। और इसी के साथ में जैसा कि फरवरी के महीने में कॉन्ट्रैक्ट के अनुसार इसकी डिलीवरी को शुरू कर दिया जाएगा, तो इसके बाद में भारतीय वायुसेना Tejas Mk1a fighter jets के लिए कुछ जो नई स्क्वाड्रन्स है इनको यहाँ पर बनाएगी और इसके कारण भारतीय वायुसेना की जो ओवरऑल स्क्वाड्रन्स है उनमें भी आप सभी लोगों को आने वाले समय में एक अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। और इसके बाद में अगर 50 और एडिशनल तेजस Mk1A के ऑर्डर यहाँ पर प्लेस कर दिए जाते हैं तो हमारे तेजस Mk1A का HAL के द्वारा जो प्रोडक्शन रेट है वो भी यहाँ पर बढ़ा दिया जाएगा, जिसके बाद में हम चाहे तो 20 से लेकर के 24 के आसपास ऐसे जो फाइटर जेट है इनको हर साल रोल आउट कर सकते हैं। और अभी के लिए हमारी HAL 16 ऐसे जो फाइटर जेट है ऑर्डर के हिसाब से इनको हर साल डिलीवर करने वाली है। और क्योंकि यहाँ पर हमारी अलग-अलग कंपनियों के द्वारा, जिसमें टाटा, एल एन टी और वेम टेक्नोलॉजीज़ के द्वारा इसके बड़े पार्ट्स को सप्लाई किया जाता है, तो ऐसे में ये ऑर्डर की डिमांड के चलते थोड़ी संख्या में ऐसे जो कंपोनेंट्स हैं इनको टाइम लेकर के डिलीवर करेगी। लेकिन अगर यहाँ पर ऑर्डर संख्या बढ़ जाती है तो ऐसे में ये भी जो कंपनियाँ हैं ये अपनी सप्लाई चैन को और ज़्यादा फास्ट कर सकती है, जिससे कि डायरेक्टली हमारी जो HAL है ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट ट्रैक मोड में इन फाइटर जेट्स का मास प्रोडक्शन कर सकते होंगे। तो दोस्तों ओवरऑल इन दोनों ही डेवलपमेंट को लेकर के अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।